नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों आप लोगों ने मार्केट देख रहे होंगे, निफ्टी किस तरह से ट्रेड करा। ग्लोबली जो दोस्तों प्रेशर था मार्केट के ऊपर खत्म होता जा रहा है। यूएस की अगर हम बात करें और दूसरी ग्लोबल मार्केट को देखते हैं, बहुत ही अच्छा इंपैक्ट इधर देखने को मिला है। इसलिए दोस्तों जो निफ्टी है सत्रह हजार का आंकड़ा इधर दोस्तों तोड़ चुका है। और अगर मैं मंडे की बात करता हूं तो सत्रह हजार दो सौ निफ्टी बहुत ही जल्दी टच कर सकता है। दोस्तों आप लोगों को पता है कि हम जब भी आते हैं तो एक जो बहुत अच्छी जो अच्छी जो कंपनी है हम उसका फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। साथ में दोस्तों आप लोगों को पता है कि जून महीना इधर खत्म हो चुका है तो बहुत सारी कंपनियों के इधर क्वार्टरली रिजल्ट आ रहे हैं, जिसको देखते हुए दोस्तों जो उनके कंपनी को स्टॉक है वो भी अच्छा परफॉर्म करे। और दोस्तों आज हम एक ऐसी कंपनी का रिव्यू करेंगे जिसके जो प्रोडक्ट और सर्विसेज हैं दोस्तों आप यूज कर चुके हैं। दोस्तों जो कंपनी का नाम है easemytrip. दोस्तों आप लोगों ने फ्लाइट बुक की होगी तो इसके थ्रू आपने जो इनका ऑनलाइन पोर्टल है उसके द्वारा आपने इनके जो प्रोडक्ट है और जो सर्विसेज है दोस्तों यूज की होगी। दोस्तों कंपनी का टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस, साथ में कंपनी का दोस्तों प्रॉफिट जो अभी क्वार्टरली रिजल्ट आया है वो डिस्कस करने से पहले हम कंपनी के दोस्तों इधर प्रोफाइल देख लेते हैं। इधर आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों जो easemytrip कंपनी है वो इंडिया की सेकंड जो largest online travel platform company है। दोस्तों आप लोग पता है इधर से आप फ्लाइट होटल ये बुक करते होंगे। easemytrip दोस्तों जो end to end travel solution provide करती है, जैसे कि एयर टिकटिंग है, होटल है, हॉलीडे पैकेज है, रेल बस टिकट है और दोस्तों जो और वैल्यू एडेड सर्विसेज है वो इधर आप easemytrip से दोस्तों जो कंपनी है इधर प्रोवाइड करती है। अगर हम कंपनी के फर्दर बात करते हैं तो कंपनी का दोस्तों चार सौ से ज़्यादा इंटरनेशनल और डोमेस्टिक जो फ्लाइट्स है उनकी सर्विसेज आपको प्रोवाइड करती है ऑनलाइन, और एक मिलियन से ज़्यादा होटल, ट्रेन, बस की जो टिकटें है इधर से आप दोस्तों बुक कर सकते हैं। ये साथ में जो टैक्सी रेंटल है। और आप लोगों को पता होगा कि दो हज़ार आठ में जो कंपनी दोस्तों फाउंडेड हुई थी और उसके बाद कंपनी ने पता है कि आपको दोस्तों जो ऊंचाइयां छू ली हैं। दोस्तों अगर हम कंपनी के ऑफिसेज की बात करते हैं तो कंपनी के जो ऑफिस है इंडिया में नोएडा, बेंगलोर, मुंबई में और कई जगह दोस्तों कंपनी के ऑफिसेज। अगर हम इंटरनेशनल की बात करते हैं तो वहाँ पर आप Philippines, Singapore, Thailand, UAE, UK, USA, New Zealand में कंपनी के ऑफिसेज फैले हुए हैं। यानी दोस्तों अगर देखते हैं तो प्रोफाइल कंपनी की ये है और हम इसकी जो सर्विसेज है मैंने तो बहुत बार यूज़ की है, आपने कितनी बार यूज़ की है मुझे दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। आप दोस्तों आ जाते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट का। भैया जो इसके क्वार्टरली रिजल्ट है बहुत ही अच्छे आए हैं। EaseMytrip reveals profit hikes by one twenty five on Y O Y यानी ईयर ऑन ईयर और forty five point three six on Q O in quarter on quarter. दोस्तों जो इनका क्वार्टर वन का फाइनेंशियल ईयर का जो रिजल्ट आया दो हज़ार तेईस का बहुत ही अच्छा आया। अगर हम दोस्तों इसके प्रॉफिट की बात करते हैं तो कंपनी का प्रॉफिट दोस्तों जंप हुआ है एक सौ पच्चीस percent on year on year और दोस्तों जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं तो फोर्टी फाइव पॉइंट थ्री परसेंट दोस्तों जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट इधर हाइक हुआ है। और अगर हम दोस्तों जो प्रॉफिट का अगर देखते हैं तो क्वार्टर वन दो हज़ार बाईस में दोस्तों फोर्टीन पॉइंट नाइन था, जो अभी दोस्तों जो इंक्रीज होकर क्वार्टर वन टू थाउजेंड थर्टीन में इधर अगर हम देखते हैं तो तैंतीस पॉइंट सेवन है प्रॉफिट आफ्टर जो टैक्स डिडक्शन के बाद। तो आप लोग देख लीजिए दोस्तों जो कितना अच्छा प्रॉफिट दिया ये देख लीजिए। इधर क्वार्टर वन में दोस्तों चौदह करोड़ पॉइंट नाइन है यानी लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास था, लेकिन क्वार्टर वन में दो हज़ार तेईस में थर्टी थ्री पॉइंट सेवन हो गया, यानी अब देख लीजिए एक सौ पच्चीस परसेंट का दोस्तों इधर जंप दिया है। अगर हम जीबीआर यानी कि ग्रोस बुकिंग रिव्यू देखते हैं तो इधर आप देख लीजिए क्वार्टर वन अगर 2022 की बात करते हैं तो इधर 356.7 करोड़ था, लेकिन अभी क्वार्टर वन 2023 में दोस्तों ये हो गया है सोलह करोड़। अगर हम दोस्तों इसको कैलकुलेट करते हैं तो 366.1 का इधर जंप दिया है, यानी भैया प्रॉफिट की बात करें तो बहुत अच्छा कंपनी ने अभी अपना जो प्रॉफिट दिया है। परफॉर्मेंस देख लीजिए, कंपनी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। माइलस्टोन अचीव देख लीजिए कि जो 14 ईयर ओल्ड है, आईपीओ सक्सेस देख लीजिए। साथ में आप लोगों को पता होगा कि इस दौरान दोस्तों बहुत सारी टेक कंपनियां आई थी। अगर हम उनकी कंपनियों का इधर जिक्र करें, देखिए अगर न्यूली जो टेक कंपनी लिस्टेड हुई थी, जैसे आपको पता है Nykaa, Paytm, Zomato, Delhivery, ease my trip, तो इंडिविजुअल अगर हम इस कंपनी की बात करते हैं easemytrip की, तो भैया अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करते हैं तो दस हजार करोड़ के पास है। और अब भी दोस्तों जो प्रॉफिट है एक सौ सात करोड़ का प्रॉफिट दोस्तों कंपनी ने अकेले इधर से लिया है। अगर हम दूसरी कंपनियों की बात करते हैं भैया देखिए इधर अगर हम पेटीएम की बात करते हैं, जोमेटो की बात करते हैं और अगर हम डिलीवरी की बात करते हैं, इन कंपनी ने दोस्तों इधर लॉस दिया है, लेकिन easemytrip ने दोस्तों इधर एक सौ पच्चीस जो एक सौ सात करोड़ का इधर प्रॉफिट दिया है। देख लीजिए टॉप परफॉर्मिंग जो न्यू लिस्टेड टेक कंपनी है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है मुझे अच्छा लगा। कंपनी शुरू से देख लीजिए easemytrip मार्च दो हज़ार इक्कीस से एक सौ सात करोड़ का प्रॉफिट है दोस्तों और दस हज़ार करोड़ की के आसपास दोस्तों जो कंपनी है। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा क्योंकि कंपनी का दोस्तों जो बिजनेस है वो भी डाइवर्सिफाइड है और साथ में कंपनी इधर अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रही है। और मेरे हिसाब से दोस्तों जो अभी स्टॉक है बहुत अच्छा इसका भागने वाला है। और, और भी कंपनी की अगर हम बात करें सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करती है। ओवरऑल दोस्तों कंपनी का इधर हमने प्रॉफिट देख लिया है क्वार्टर वन का। अब हम आ जाते हैं कंपनी के स्टॉक के ऊपर, भैया कि स्टॉक किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि ओवरऑल हमने स्टॉक से मतलब है। दोस्तों अगर हम फ्राइडे की बात करते हैं, जो स्टॉक है चार सौ पच्चीस रुपए पैंतालीस पैसे पे इधर स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। और कंपनी का दोस्तों जो आपको पता है क्वार्टरली रिजल्ट या फिर जो अभी रिजल्ट बहुत अच्छा आया, तो इसके देखते हुए दोस्तों जो स्टॉक है बारह रुपए पिचासी पैसे अप हुआ है, अप्रोक्सीमेट three point one one percent stock ने अपर मूवमेंट दी है। तो भैया ये तो होने ही वाला था। और कंपनी आपको पता है कि जो नई टेक कंपनियां दोस्तों अभी जो मार्केट में आई है उनमें बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। जो दूसरी टेक कंपनी आई थी बहुत सारी तो लॉस में चलेगी, लेकिन ये कंपनी बहुत अच्छा इधर जो रेवेन्यू भी क्रिएट कर रही है, साथ में प्रॉफिट भी दे रही है। अगर हम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो दोस्तों स्ट्रेंथ सबसे पहले यही है कि गुड क्वार्टरली ग्रोथ हुई है रिसेंट रिजल्ट को देखते हुए। एक सौ पच्चीस परसेंट का दोस्तों आप देख लीजिए ईयर ऑन ईयर दिया है और forty five point three six है क्वार्टर ऑन क्वार्टर है, जो इनका रेवेन्यू है वो जंप हुआ है। अब दोस्तों हम आ जाते हैं रेवेन्यू और फाइनेंशियल के ऊपर, क्योंकि फाइनेंशियल बहुत जरूरी है। अगर हम दोस्तों इधर कम्युनिटी की बात करते हैं, भैया हंड्रेड परसेंट इधर लोग बाइंग की सलाह दे रहे हैं, बाइंग कीजिए, कोई भी सेल या की सलाह नहीं दे रहा। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जो स्टॉक है बहुत अच्छा इधर परफॉर्म कर रहा है। चलिए हम दोस्तों इधर फाइनेंशियल पे आ जाते हैं। फाइनेंशियल का दोस्तों हम कंसोलिडेट इधर टोटल ओवरऑल देखेंगे। इधर देख लीजिए अगर हम इसके रेवेन्यू की बात करते हैं दो हज़ार इक्कीस में दोस्तों एक सौ छह करोड़ दिखा रहा है और दो हज़ार बाईस में दो सौ पैंतीस करोड़ दिखा रहा है। तो दोस्तों जो इनका रेवेन्यू अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, नेट प्रॉफिट इधर एक इकसठ करोड़ और अगर हम दो हज़ार बाईस की बात करते हैं एक सौ पाँच करोड़। ये पिछला दोस्तों जो प्रॉफिट दिखा रहा है, नए वाला प्रॉफिट अभी साइट पर अपडेटेड नहीं हुआ। लेकिन अगर आप इधर भी नेट प्रॉफिट देखेंगे दोस्तों कंटिन्यूसली इधर बढ़ता हुआ जा रहा है, कहीं भी इधर प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ। अगर ईपीएस देखते हैं, earning per share, earning per share ये भाई फोर पॉइंट एट सेवन है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों इधर अच्छी है। अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो भैया रिटर्न ऑन इक्विटी 2022 में 44.90 हो गया, जो बहुत ही अच्छा है। 2021 में इधर 37.50 था, लेकिन 2022 में इन्होंने ग्रोथ दी है जो मेरे को बहुत ही अच्छी लग रही है। डेट टू इक्विटी देखते हैं दोस्तों, तो डेट टू इक्विटी इधर डेट थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। इधर पहले 2021 में 0.11 था और अभी 0.21 हुआ है, तो डेट टू इक्विटी थोड़ा सा इधर इंक्रीज हुआ है। अब आ जाते हैं भैया शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या बोलता है। अगर दोस्तों इधर टोटल हम देखते हैं कि जो हमारे प्रमोटर है, प्रमोटर के पास अप्रोक्सीमेटली 75% की इधर होल्डिंग है, 74.9 की। अगर हम देखते हैं पब्लिक, पब्लिक के पास है इधर 19.35 और साथ में दोस्तों एफ I I यानी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो भी है कंपनी के अंदर 3.44 और साथ में अगर हम डी I देखते हैं तो डी I की है 2.31। ये देख लीजिए दोस्तों, खास बात क्या है कि प्रमोटर ने कोई भी प्लेज नहीं किया है। प्रमोटर दोस्तों अगर स्ट्रोंग रहते हैं तो कंपनी के टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस स्ट्रोंग रहेंगे और तभी कंपनी ग्रो करती है। अगर हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट देखते हैं तो दोस्तों फॉरेन इन्वेस्टमेंट इधर कंटिन्यू बढ़ा है। देखिए मार्च 2022 में 2.8 था, लेकिन जून 2022 में 3.44 हो गया। तो आप लोगों को पता होना चाहिए जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहीं से आता है तो जो स्टॉक है वो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। अगर हम डीआई की देखते हैं दोस्तों, डीआई ने भी इधर इंक्रीज किया है। मार्च 2022 में इधर 1.11 था और अभी 2.3 हो गया है। और अगर हम पब्लिक की बात करते हैं दोस्तों, पब्लिक का इधर थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, इक्कीस पॉइंट टू वन था और अभी 19.35 हो गया। तो दोस्तों ये था इधर शेयर होल्डिंग पैटर्न। अब हम एडवांस चार्ट की बात कर लेते हैं भैया। ये आ गया दोस्तों हमारा एडवांस चार्ट। दोस्तों अगर हम इसके सपोर्ट की बात करते हैं तो इस लेवल के ऊपर मुझे स्टॉक का जो सपोर्ट है 360.8 यानी 368 के आसपास कंपनी का जो स्टॉक है मुझे बहुत अच्छी इधर सपोर्ट लगती है। फर्स्ट रेजिस्टेंस दोस्तों हमारा था चार सौ चौबीस रुपए या चार सौ बीस रुपए का, जो स्टॉक ने दोस्तों फ्राइडे को तोड़ दिया है। तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट आता है इधर तुरंत आ जाता है दोस्तों चार सौ बासठ या पांच सौ रुपए के आसपास हमारा नेक्स्ट टारगेट आ जाता है, क्योंकि स्टॉक ने फ्राइडे को दोस्तों अपना फर्स्ट रेजिस्टेंस है मेरे हिसाब से वो ब्रेक किया है और अभी जो नेक्स्ट है चार सौ सत्तर या पांच सौ रुपए का टारगेट मेरे हिसाब से हम इधर अचीव कर सकते हैं। अगर वॉल्यूम की बात करते हैं तो फ्राइडे को बहुत अच्छी वॉल्यूम दी है इधर स्टॉक के अंदर, और जो आरएसआई है यानी रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स वो भी मेरे को इधर बहुत ही अच्छी स्ट्रॉन्ग बाइंग साइड में जाती हुई जा रही है। तो दोस्तों मेरे को जो स्टॉक के जो टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस मेरे को बहुत ही अच्छे और इधर स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं। तो अभी डाउट दोस्तों बहुत सारे लोगों का आ रहा है किस लेवल के ऊपर बाइंग करें, तो दोस्तों मैं ये जो इस लेवल के ऊपर आपको बाइंग की सलाह दे सकता हूँ, लेकिन जितने भी दोस्तों जो ये मेरे लेवल्स रहते हैं मेरे खुद के रहते हैं, तो जब भी आप इन्वेस्ट करते हो आपको अपने खुद के टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करना। दोस्तों जो मेन बात है हम दोबारा से इधर एक बार और कर लेते हैं, तो दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट है वो जंप किया है 125% ऑन ईयर ऑन ईयर, और दोस्तों अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं वो जंप किया है 45.36। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया अपडेट है क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि भैया पहले इधर चौदह करोड़ पॉइंट नाइन था, यानी लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास था क्वार्टर वन बाईस के उसमें रिजल्ट में, लेकिन क्वार्टर वन दो हज़ार तेईस के दोस्तों रिजल्ट में ये तैंतीस पॉइंट सेवन करोड़ हो गया है, जो प्रॉफिट जंप हुआ है एक सौ पच्चीस परसेंट। ये सबसे बड़ी अपडेट है और इसी तरह से कंटिन्यू दोस्तों जो इनका प्रॉफिट है वो बढ़ता ही जा रहा है। दूसरी जहां पर जो टेक कंपनियां अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, वहीं पर जो ये न्यूली टेक कंपनी है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और मेरे हिसाब से एक अपॉर्चुनिटी है कि इस स्टॉक के अंदर हम अपनी होल्डिंग बनाएं। दोस्तों finally easemytrip stock के बारे में आपका क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी मुझे जरूर बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।